नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह। प्रवासी मजदूरों को लेकर Sonia Gandhi और ममता बनर्जी किस तरीके से राजनीति कर रही हैं, तुष्टीकरण की राजनीति इनकी है जो उसका पर्दाफाश होकर आई। एक तरफ हम बात करते हैं ममता बनर्जी की जो तुष्टीकरण की राजनीति कर रही हैं, Ajmer की जो Train आती है उसको वहां जो फंसे हैं यात्री उनको बुलाती हैं, लेकिन दूसरी तरफ Haridwar में जो फंसे हैं उनको बंगाल में नहीं बुलाया जाता। और किस तरीके से वो पश्चिम बंगाल में जो स्पेशल Train प्रवासी मजदूरों के लिए चलाई जा रही है उसमें सिर्फ और सिर्फ नौ ट्रेनों को अब तक उन्होंने इजाजत दी है। और वहीं Congress जो प्रवासी मजदूरों का लगातार मुद्दा उठाती रही है, उनके राज्य में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से वहां पर भी अनुमति नहीं दी जा रही है, यानी कि Congress नहीं चाहती कि जिस राज्य में उनकी सरकार है उस राज्य में प्रवासी मजदूर आए। और इसी विषय पर चर्चा के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर पवन त्यागी जो संघ विचारक हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, Congress जिस तरीके से राजनीति करती आई है कि प्रवासी मजदूरों को लेकर, लेकिन उसके जो राज्य हैं उसमें वो खुद इजाजत नहीं दे रही है ट्रेनों के, जो आंकड़े आए हैं वो कितने कम हैं। और वहीं बात करें पश्चिम बंगाल की तो ममता बनर्जी किस तरीके से तुष्टीकरण की राजनीति कर रही हैं, सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक को ध्यान में रख रही हैं, जबकि जो उनके प्रवासी मजदूर हैं अलग अलग राज्यों में फंसे हुए हैं उनकी उनको फिक्र नहीं है, उनको सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक की फिक्र है। इस पर आपका क्या कहना हो, ये जो आंकड़े सामने आएंगे उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, पश्चिम बंगाल की जहां तक बात है, हम उसको काफ़ी दिनों से देख रहे हैं।
जी।
जब से ममता बनर्जी सत्ता में बैठी हैं तभी से उन्होंने लगातार एक विशेष वर्ग को खुश करने के लिए तुष्टिकरण की राजनीति शुरू की।
जी।
शुरुआत उन्होंने की रोहिंग्याओं से, बांग्लादेशियों से, और उनके लिए सारी सुविधाएं जुटाने से लेकर उन्होंने उनके राशन कार्ड बनाए, उनके सुविधाएं दी, उनको ज़मीन दी।
जी।
और इसलिए जब वो दंगा भी करते रहे तो उनके दंगों पर वहाँ के प्रशासन ने भी कोई एक्शन नहीं लिया।
जी।
ऐसी वीडियोज वहाँ से आती हैं कि हिंदुओं के घर जलाए जा रहे हैं, सरेआम वहाँ कत्लेआम किया जा रहा है, लेकिन प्रशासन मौन है। आज कोरोना के टाइम में भी यही पश्चिम बंगाल पूरी तरह वहाँ ध्वस्त है सारी सुविधाएं।
जी।
और कैसे हॉस्पिटलों के सीन हमने देखे कि वहीं लाशों का ढेर लगा है, वहीं मरीज भर्ती है, उस पर भी वो राजनीति कर रही हैं कि वहाँ उस इलाज के करने को लेकर भी ढील ढाल है सारी, लेकिन वो चीज़ें जब बाहर आने लगी तब उन्होंने उस काम को, जो कमियां हैं उसे ठीक करने के बजाय जिन लोगों ने वो कमियों को उजागर किया उन पर सख्ती शुरू कर दी और डॉक्टरों के मोबाइल बाहर रखा दिए, सीएमओ पे कार्रवाई कर दी।
जी।
और वहां बोलने पे इतनी सख्त वो है वहां शासन और TMC के गुंडे कि यदि कोई वहां की बात आगे ले आए, जैसे चाइना में हाल है कि पूरी खबर कोई दिखा नहीं सकता, पूरी तरह बैन है, वहां सरकार का शासन है कि कोई अगर वहां की बात लीक करेगा तो उसको जेल में ठूस दिया जाता है। लेकिन उससे भी बुरा हाल पश्चिम बंगाल में है, वहां तो जेल ही नहीं, वहां सीधा सीधा कत्ल ही कर दिया जाता है।
तो वहां TMC के गुंडे हावी हैं और उनका इतनी गुंडागर्दी है कि कोई TMC के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश करे, ममता बनर्जी के आवा-, खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश करे, उसका मुंह बंद करने के लिए शासन प्रशासन की मदद या फिर गुंडागर्दी की मदद से वो बंद कर दिया जाता है। जहां तक प्रवासी मजदूरों की बात है, बहुत सारा ये चाटुकार मीडिया ऐसा दिखा रहा है कि देखिए कितने गरीब असहाय बच्चे, गर्भवती महिलाएं रोड पर चलने को मजबूर हैं। वास्तव में हृदय विदारक वो दृश्य हमने देखे हैं, क्योंकि हम भी जब दिल्ली एनसीआर में निकलते हैं तो वो सड़कों पर देख के मार्मिक दृश्य हैं, लेकिन वो किसकी वजह से हैं? वो अभी तक हम भी ये सोच रहे थे कि केंद्र सरकार की शायद ढील है, वो बस और रेल क्यों नहीं चला रहे हैं, लेकिन आज भारत के रेल मंत्री पीयूष गोयल जी ने उसको क्लियर किया है कि हम तो रेल चलाना चाहते हैं, रेल हमारे पास तैयार है, लेकिन उसमें Train कहाँ चलाएं, ये एक व्यवस्था की केंद्र ने कि पिचासी परसेंट किराया हम देंगे, केवल राज्य सरकार अपने मजदूरों को बुलाने के लिए उनका डाटा केवल हमें दे कि किस स्टेशन से कहां तक वो Train चलनी है।
जी। जी। जी।
तो राज्यवार उनके रिक्वेस्ट जिसकी आ गई राज्य की, वो उन्होंने डाटा आज प्रस्तुत किया और उस डाटा में जब बताया तब आज आश्चर्य की ठिकाना नहीं रहा कि ये तो केवल ममता बनर्जी ही नहीं, जहां Congress शासित सरकारें चल रही हैं, जहां Congress का शासन है, ये अभी तक हम सोच रहे थे Rahul Gandhi, Sonia Gandhi और ये प्रियंका ये रोज चिट्ठी लिख देती हैं योगी जी को कि योगी जी प्रवासी मजदूरों का ख्याल करें।
जी, जी। जी।
ये तो आज पता लग रहा है कि ये प्रियंका को जो प्रवासियों की चिंता अगर होती तो जहां Congress शासित सरकारें हैं, राजस्थान में है, छत्तीसगढ़ में है, Maharashtra में है, झारखंड में है, भाई तुम्हारी सरकारें हैं, वहां से तुम मजदूरों को अगर चिंता कर रहे हो कि तुम्हारे मजदूर सड़क पर पैदल आ रहे हैं, उनको सुविधा मिलनी चाहिए, तो वहां से आप Train सरकार देने को तैयार है।
जी।
लेकिन झारखंड से कुल 48 ट्रेनों की मांग हुई है, छत्तीसगढ़ से केवल 10, राजस्थान से केवल 22 और पश्चिम बंगाल जो ममता बनर्जी है उन्होंने तो कमाल ही कर दिया कि उन्होंने तो ये प्रवासी मजदूरों में भी धर्म खोज लिया कि अगर वो Ajmer दरगी दरगाह पर कोई गए थे घूमने देखने के लिए, कौन जाते हैं वहां, एक विशेष धर्म के लोग जाते हैं जो Ajmer शरीफ की दरगाह को चादर चढ़ाने जाते हैं या उसको मानते हैं। तो वहां जब वो रिक्वेस्ट करते हैं ममता से, तो उनके लिए एक Train मंगाने के लिए केंद्र को चिट्ठी लिख दी उन्होंने कि Ajmer शरीफ से लेकर और कलकत्ता तक, हावड़ा तक Train चलाइए। लेकिन वहीं जब Haridwar में कोई जाता है गंगा स्नान के लिए और वो भी रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हमें भी मंगा लो दीदी, उनके लिए रिक्वेस्ट नहीं भेजती। तो देशवासी ये जानते हैं कि Ajmer में कौन जाता है और Haridwar में कौन जाता है। तो ममता बनर्जी लोगों का धर्म देखकर उनको मदद दे रही हैं।
जी। जी, जी।
लेकिन आप देखिए जो Maharashtra है वहां तो सभी धर्मों के लोग हैं, वहां बंगाली जो हैं उत्तराखंड में सभी धर्मों के लोग हैं, लेकिन वो Train को भेजने में अभी तक स्वीकृति नहीं दी है। और रेल मंत्री जी ने खुलासा किया है कि पश्चिम बंगाल से केवल नौ ट्रेनों की रिक्वेस्ट आई है। तो रेल मंत्री जी ने जो खुलासा किया है कि केवल पश्चिम बंगाल से अभी नौ ट्रेनों की घोषणा हुई है। sambit patra ने अपनी पीसी में भी बताया करते हुए कि आज तक का जो मेरे पास डाटा है वो नौ Train का है, जबकि रिक्वायरमेंट वहां के प्रवासी मजदूर जो अन्य अन्य राज्यों में हैं, क्योंकि कुछ लोग राज्यों के नोडल अफसर के थ्रू जो रेल मंत्रालय पर खबर आ रही है वो बता रहे हैं कि डेली लगभग सौ से ऊपर Train चलाने की जरूरत पश्चिम बंगाल के लिए है, क्योंकि उनके पास जो रजिस्ट्रेशन हुआ है, जो फोन कॉल आई है, जो रिक्वेस्ट आई है, वो लगभग डेढ़ लाख मजदूरों के करीब की है बंगाल के, जो भारत के अन्य अन्य राज्यों में फंसे हुए हैं और वो जाना चाहते हैं। या तो वो पैदल जा रहे हैं बंगाल के लोग, क्योंकि वो पैदल चलने को मजबूर हैं। तो ममता बनर्जी ये समझे कि वो अपने मजदूरों को क्या बंगाल में बुलाना क्यों नहीं चाहती, जरा बताए तो सही। क्या वो धर्म देख करके Train भेजेंगी? क्या वो धर्म देख करके बस भेजेंगी? तो वो इंतजार कर रही हैं क्या कि वो ज्यादातर लोग पैदल पहले आ जाएं? अब आप देखिए ना, इनको उम्मीद नहीं थी कि ये भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता ये कुछ तुम्हारी पोल खोल देंगे। ये तो जेपी नड्डा जी ने एक मीटिंग बुलाई, क्योंकि हम देखिए कि सारा मीडिया वो भारतीय जनता पार्टी और केंद्र सरकार से सवाल पूछ रहा था कि भाई आप जो है इस तरह के दृश्य देखकर आपका दिल क्या पिघलता नहीं है कि छोटे छोटे बच्चे पैदल चल रहे हैं, गर्भवती महिलाएं सामान सिर पर रखकर पैदल चल रही हैं इतनी भीषण गर्मी में, तो भाई आप Train क्यों नहीं चलाते? तो आज उसका जवाब जेपी नड्डा जी ने जब मीटिंग ली और उन्होंने सारे मंत्रालयों के मंत्रियों को बुलाया, जिसमें पीयूष गोयल जी, धर्मेंद्र प्रधान जी, स्मृति ईरानी, अमित शाह, ये सारे लोग शामिल हुए और उनको बताया कि ये इतना ही नहीं है, ये एक गहरी साजिश है विपक्ष की, Congress की, कि वो क्या है केवल सवाल उठा रही है, केंद्र पर सवाल उठाओ, टेस्ट क्यों नहीं हुए, मरीज क्यों बढ़ रहे हैं, ये पैदल लोग क्यों चल रहे हैं, इनको खाना नहीं है, और इस तरह का सवाल उठाओ, केंद्र को, सरकार को बदनाम करो, बस केवल सवाल छोड़ दो और भाग जाओ। केवल सवाल उठाने का काम है। जो मदद करने की जरूरत है वो कह रहे हैं केवल केंद्र को इतनी है कि आप केवल हमें रिक्वेस्ट दीजिए कि हमारे कितने मजदूर आपको Train से मंगाने हैं, हम उतनी ही Train भेज देंगे। तो रेल मंत्री कह रहे हैं हमारे पास पर्याप्त Train है, हमारी Train खाली खड़ी है, हम भेजने को तैयार हैं। और वहीं ये Congress केवल सवाल उठाकर लोगों की भावनाओं से खिलवाड़ कर रही है, वहीं देश की जनता को भी मूर्ख बनाने का काम कर रही है कि वो देश की जनता में केंद्र सरकार को बदनाम करके सहानुभूति लेना चाहती है कि हम बड़े हितैषी हैं। आपको एक बात और बता दूं कि इसी में आप देखिए क्या होती है मानवता, क्या होती है राजनीति के ऊपर सोच। यहीं पे आप योगी जी को देखिए, योगी जी को भी जब ये खबर लगी कि बहुत सारे लोग पैदल आ रहे हैं, तो आपको बता दूं उन्होंने Train की रिक्वेस्ट नहीं दी, लगभग 500 ट्रेनों की रिक्वेस्ट केंद्र को वो दे चुके हैं कि अन्य अन्य राज्यों में Train भेजी जाए। लेकिन दिल्ली एनसीआर के आसपास के जो क्षेत्र हैं, लखनऊ तक भी उन्होंने रोडवेज की बसें चलाई हैं और वो सड़कों पर बसें चल रही हैं, जहां भी कोई प्रवासी दिखता है और वो बैठना चाहता है तो उसे बिठा करके उनके गंतव्य स्थान तक छोड़ने का काम योगी सरकार ने किया है। ए, वो राजनीति से ऊपर है, किसी का धर्म देख करके वो बस नहीं चलाई गई या Train जो चल रही है वो धर्म देख करके नहीं चलाई गई। लेकिन ममता बनर्जी और Congress केवल राजनीति कर रही है और मजदूरों पर राजनीति कर रही है, जबकि मजदूरों को इस समय मदद की जरूरत है।
और वहीं प्रवासी मजदूरों के नाम पर किस तरीके से Congress उनके चाटुकार पत्रकार प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं, जो विदेशों की तस्वीरें, चाहे वो म्यांमार की हो, रोहिंग्या की तस्वीरें, जो पाकिस्तान और बांग्लादेश की तस्वीरें, सीरिया की भी तस्वीरें किस तरीके से ये शेयर कर रहे हैं कि ये हमारे देश के प्रवासी मजदूरों का हाल है। तो ये ठीक उसी प्रकार है जिस तरीके से आईएसआई दिखाता है कि कश्मीर में भारत कश्मीरियों पर अत्याचार कर रहा है। सर, इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, ये जो प्रोपेगेंडा है, आप देखते हैं कि जैसा आपने कहा कि कुछ मीडिया ऐसा है कि विदेशी फोटो ये कई बार पकड़ में आ गए हैं, विदेशी फोटो होंगी उसे बताएंगे भारत की, ये उसे फैक्ट चेक भी नहीं करते।
जी। जी। जी।
और जो ये आज हितैषी बने हैं प्रवासी मजदूरों के, रियल है कि भारत में भी सड़कों पर गरीब लोग सड़कों पर चल रहे हैं, लेकिन कहां से?
जी। जी।
आप दिल्ली से चलते हुए मजदूरों से बात करिए। मैंने पूछा है लोगों से, दिल्ली से लोग जा रहे हैं, मैंने कहा भाई दिल्ली में तो बिजली फ्री है, पानी भी फ्री है, यहाँ तो जो है बस की यात्रा महिलाओं के लिए फ्री है, यहाँ मोहल्ला क्लिनिक भी है, और केजरीवाल कह रहे हैं लाखों लोगों को रोज मैं दो टाइम का खाना दे रहा हूं, फिर आप दिल्ली छोड़ के क्यों जा रहे हो? पैदल जा रहे हैं गरीब। वो कहते हैं साहब सब झूठ है, ये मकान, ये बिजली, ये किसको है? जिसके पास राशन कार्ड है उसको बिजली फ्री है, भोजन दो टाइम का केवल खिचड़ी और दलिया मिल रहा है, चार घंटे लाइन में लगाओ तब एक कटोरा दलिया मिलता है, पैसे किसी को मिले नहीं है। और इसी में हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में योगी जी गांव-गांव में सुविधा पहुंचा रहे हैं, लोगों को खाते में पैसे मिल गए हैं, लोगों को राशन भी मिल रहा है, तो इसलिए छोड़ने को मजबूर हैं। यही हाल Maharashtra का है। Maharashtra की सड़कों पर जो गरीब दिख रहे हैं वो क्यों Maharashtra से आ रहे हैं? क्योंकि वहां की सरकार उन्हें संभाल नहीं पा रही। अगर वहां ठीक से संभाल पाती तो ये ना जाते। तो अपनी कमी छुपाने को एक तो ये है, दूसरी बात जो प्रवासी मजदूर जा रहा है उसके नाम पर ये विदेशी फोटो लगाकर ये सहानुभूति बटोरने की कोशिश कर रहे हैं, दूसरी तरफ ये बदनाम करने की देश को कोशिश कर रहे हैं। ऐसे में Congress को शर्म आनी चाहिए कि इस महामारी के टाइम में सरकार की मदद तो करने से गए, वो सरकार को बदनाम करके क्या पालेंगे। इस समय सरकार के साथ खड़ा होना चाहिए।
पूरा देश एकजुट होना चाहिए, लेकिन वहीं वो केवल अपनी वोटों की राजनीति नहीं, वोट क्योंकि अभी इलेक्शन आ भी नहीं रहा कहीं, लेकिन इनको केवल सरकार को और देश को बदनाम करना है। ये दुनिया में देश की बदनामी करने में लगे हैं। जो Modi जी इस देश की पूरी दुनिया में एक छवि बनाने की कोशिश कर रहे हैं, दवाई से उन्होंने मदद की, क्लोरोकीन पहुंचाई, उन्होंने किट पहुंचाई, डॉक्टर पहुंचाए, ये इस देश की छवि को बिगाड़ने में लगे हैं।
और जो ये तस्वीरें दिखाते हैं इनके शासित राज्यों की, उसमें ये ट्रेनों को तो इजाज़त नहीं देते कि यहाँ पर Train चलने के लिए कितनी कम ट्रेनें, जैसे कि हमने बताया कि छत्तीसगढ़ में क्या आंकड़ा है, झारखंड में क्या आंकड़ा है, जहाँ पर इनकी मिलीजुली सरकार है, जहाँ पर इनकी सरकार है, वहाँ पर इजाज़त नहीं दी जा रही है। लेकिन जब वहाँ से मजदूर, प्रवासी मजदूर पैदल चल रहे हैं तो वो तस्वीरें किस तरीके से ये शेयर कर कर प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं, तो इससे ये दिखता है कि ये सिर्फ और सिर्फ देश की छवि बेकार करने के काम कर रहे हैं, छवि खराब करने के लिए ऐसी साजिश रच रहे हैं, सरकार को नाकाम करने की कोशिश में ये जनता का कितना अहित कर रहे हैं। जय हिंद, जय भारत।